नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। आज हम बात करेंगे कि सपने में दिवाली का त्योहार देखना या सपने में खुद को या फिर किसी दूसरे व्यक्ति को दिवाली का त्योहार मनाते हुए देखने का क्या मतलब होता है। दोस्तों, वीडियो पसंद आने पर इसे लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। अब आते हैं अपने प्रश्न के उत्तर पर। दोस्तों, स्वप्न शास्त्र के अनुसार सपने में दिवाली का त्योहार देखना या खुद को दिवाली का त्योहार मनाते हुए देखना आपके लिए एक बहुत ही अशुभ संकेत देने वाला सपना होता है। ऐसा सपना आपको इस बात का संकेत देता है कि आने वाले समय में जल्द ही आपको आपके व्यापार में घाटा होने वाला है। और अगर आप नौकरी करते हैं तो ऐसा सपना दिखाई देने के बाद आपकी नौकरी भी जा सकती है और आपको दोबारा से नई नौकरी ढूंढने के लिए बहुत ज़्यादा मशक्कत करनी पड़ सकती है। अर्थात अगर आप कोई व्यापार करते हैं तो ऐसा सपना दिखाई देने के बाद आपका व्यापार घाटे में जाने लगेगा, जिससे आपको आर्थिक हानि होगी। और अगर आप नौकरी करते हैं तो आपकी नौकरी में कोई परेशानी उत्पन्न हो जाएगी। तो दोस्तों, ऐसा सपना बताता है कि बहुत जल्द ही आपके जीवन में कोई न कोई ऐसा कारण बनेगा जिससे अचानक ही आपके आर्थिक हालात बहुत खराब हो जाएंगे। अर्थात आने वाले समय में आपके पास पैसों की तंगी होगी और आपके पास जो धन है उसका भी नाश होगा, जिस कारण आपकी आर्थिक स्थिति बहुत ही विपरीत हो जाएगी, जो आपके और आपके परिवार के लिए एक बहुत ही अशुभ संकेत है। दोस्तों, अगर सपने में कोई जातक दिवाली देख लेता है तो ऐसा माना जाता है कि वास्तविक जीवन में उसका दिवाला निकल जाता है। दोस्तों, इसके अलावा अगर आप अपने सपने में अपने किसी परिचित व्यक्ति को दिवाली मनाते हुए देखते हैं तो यह सारे नुकसान उस व्यक्ति को होंगे और आप भी काफी हद तक उस मुसीबत के लपेटे में आएंगे और आप धन का बहुत नुकसान भी उठाएंगे। और अगर आप किसी अनजान व्यक्ति को दिवाली मनाते हुए देखते हैं तो भी आप ना चाहते हुए भी किसी परिचित या फिर अनजान व्यक्ति की मुसीबत में भागीदार बनेंगे और बड़ा नुकसान उठाएंगे। इसीलिए सपने में किसी भी प्रकार से दिवाली का त्योहार देखना एक बहुत ही अशुभ संकेत होता है। ऐसा सपना दिखाई देने के बाद आपको सावधान रहना चाहिए और आपको निरंतर ही अपने इष्ट देव का ध्यान करते रहना चाहिए। साथ ही आपको फालतू खर्च करने से भी बचना चाहिए और आपको धन से संबंधित कोई भी फैसला सोच समझ कर ही लेना चाहिए। दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।